लखीम पुर्खीरी पुलिस कारेवाही से नाराज लोगों ने शव को मैगल गंज मार्क पर रखकर जाम लगा कर हंगामा शुरू किया भड़की हुई जनता पुलिस वारा पर चिपात करने का आरोप लगा रही है दरसल पूरा मामला लखीम पुर्खीरी के नीम का उठाना छेत्र का बताया जा रहा है जहां बीते दिनों महर्रम में ताज या दफन करते समय दो गुटों में जम कर मारपीट हुई थी जिसमें एक युवक को गंभीर चोटे भी आई थी बीते चार दिन बाद उत युवक की मौत हो गई है पुलिस ने मारपीट के मामले में किसी के खिलाब कोई कारेवाही नहीं की नहीं किसी की गिरफतारी हुई जिसके बाद कुछ सायन रतक के परिजनों ने शोव को हाईवे पर रखकर कस्ता नदी पुल पर जाम लगा कर प्रशाशन के खिलाब जम कर नारे बाजी की उधर मौके पर पहुची पुलिस ने जाम छुडाने के लिए काफी प्रयास किये लेकिन भड़की जनता को समझा पाना पुलिस के लिए मुश्किल था जिसके बाद पुलिस ने जाम लगा रहे लोगों पर जम कर लाठिया बरसाई मितौलि थाना के एसो अनिल कुमार सैनी ने खुद दोड़ा दोड़ा कर लोगों को जम कर पीटा जिसके बाद जाम खुल पाया उधर सीओ का कहना है कि पीएम रिपोर्ट आते ही आरोपियों के खिलाफ रिपोर्ट के हिसाब से करेवा ही की जाएगी आज जो था यहां पर जो मत्टी हुई हमारे साले साइब कल वाले दिन मार फीट उस बनिया ने की थी यह तरसे मारा गया फिर उसके बैजे जो थे बो भी निकाल दिये चक्कू से आज जब यहां डगरे पर बैठे हम लोग सभी बैठ बैठे हुए थे जब पलिस आई तो प्लिस ने लाठी चार्ज कि लिया किसी की तुद्वाई नहीं की गई है kur summary थोटे महीं सूखी नहीं कि नहीं किया नहीं जब तlish left आलत भी तीन दफे थाने को गए और दीवान साहब कहने लगे कि यहां तुमारी कोई सुनवाई नहीं हूँ एक विस्ट की अक्सिडेंट में कुछ छोट लग गई थी अनाम जॉनी था और उसकी इलाज के अधारान कर लजिस्टे को स्पित्रक में टेथ हो गई परिजनों का रोप था कि उनको मारा पीटा क्या है और तोड़ा था परिजनों ने यह कहना इस पर फुलिश को सितकारवा अधे रुकिये रुकिये कहा जा रहे हैं अभी घतम नहीं हुआ है अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है ते नीचे दिये गए लाइक बटन पर तुरंद क्लिक करें और इस वीडियो को शेयर करना ना भूले बगल में सब्सक्राइब का भी बटन है प्रिप्या सब्सक्राइब पर सरूर लिख करें और नोटिफिकेशन बेल को दबाएं और हमारे सारे वीडियोज को सबसे पहले देखने का मौपाँ पाई